तो साल बाद अब राममंदिर बनने की खुशी हर किसी के चेहरे पर नजर आ रही है। वहीं churu kalikamli आश्रम के महंत mohanmuni भी राममंदिर बनने पर खासे उत्साहित नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि संत mohanmuni 1990 में karsevak के रूप में ayodhya पहुंचे थे और lakhnaujail में छह दिन कैद भी रहे थे। ayodhya के golikand में दो लोगों की मौत भी हो गई थी। 1990 के पूरे वृत्तांत के बारे में हमारे संवाददाता कौशल शर्मा ने संत mohanmuni से खास बातचीत की, आप भी सुनिए।
राममंदिर प्राण प्रतिष्ठा 22 तारीख को होने जा रही है। अभी हमारे साथ वार्ता के लिए मौजूद हैं जो karsevak रहे हैं 1990 में कालीकमली आश्रम के महंत श्री mohanmuni जी, उनसे करते हैं चर्चा। नमस्कार mohanmuni जी,
नमस्कार जी, नमस्कार आप लोगों को सबको नमस्कार जी। बहुत बहुत
कै, कैसा लग रहा है अब मंदिर बनने जा रहा है?
मेरे अंदर एक बड़ा हर्ष और उल्लास उत्पन्न हो रहा है। बड़ी खुशी की बात है कि हिंदू सनातन धर्म की जय जयकार होने जा रही है। मोदी जी कोई ये मानव शरीर तो मानव का है, लेकिन इनको हम देवता से कम नहीं मानते हैं। ये कोई भेजे हुए परमपिता परमात्मा के देवदूत हैं ये, जो कि हिंदू सनातन धर्म की रक्षा के लिए अवतारित हुए हैं। और ये लोग साधु महात्मा जो कह रहे हैं मुहूर्त नहीं है, अरे राम नाम के लिए क्या मुहूर्त को देखना है, है? जब रामचंद्र जी ने सेतुबंध रामेश्वर के अंदर मूर्ति प्रतिष्ठा की थी तो वहाँ कौन सा क्या मंदिर था और क्या चबूतरा था वहाँ पर? न कोई चबूतरा था, ना कोई कुछ था, न कोई मंदिर था। प्राण प्रतिष्ठा हो गई, आराधना करने का दिन है। मोदी जी को बहुत पता है कि हम रहें या ना रहें, लेकिन नाम रहेगा, इसलिए वो जल्दी से जल्दी करवाना चाहते हैं। है अपनी अपनी भरमना है ये। हमें तो बहुत बड़ी खुशी है, बहुत बड़ी खुशी है। हाँ,
महात्मा जी, आप भी उस दौरान वहाँ पर 1990 में गए थे, आपने जेल काटी है वहाँ पर, वहाँ के बारे में कुछ बताइए, उस समय किस तरह का दृश्य था?
उस समय तो बहुत भयानक दृश्य था हमारा। जब हम लोग गए थे तो वहाँ जो, वहाँ का जो मंजर था बड़ा भयावह था, और हमको तो ये उम्मीद ही नहीं थी कि इतनी जल्दी हमारे को सफलता मिल जाएगी। जिन्होंने हिम्मत करके हमारे हिंदुओं के अंदर हिम्मत को और साहस को और नई उत्तेजना जागृत की है, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ mohanmuni जी, जिनका कहना है कि बड़ी जटिलताओं से हमने दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे में हम वहाँ गए थे और एक खंबे के सहारे उन्होंने बचने के जुगाड़ किए। वहाँ पर लाशें बिछी हुई थी, उनके साथ में जो जत्थे में पचपन लोग थे उनमें से भी दो लोगों की वहाँ पर गोली लगने से मौत हो चुकी थी। कैमरा पर्सन पुनीत सोनी के साथ कौशल शर्मा, सच बेधड़क के लिए churu से।